जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका Vijaypath Defence Education में। आज की इस वीडियो में बात करेंगे Army Special Reasoning की। सो मोस्ट इम्पोर्टेंट आपके लिए वीडियो रहने वाली है। इस वीडियो में Reasoning का first topic Analogy Army Special के लिए आज हम डिस्कस करेंगे। साथ में जितने भी हमारे बेसिक लेवल के एग्ज़ाम हैं, पुलिस का है, HPSSC का है, उन सभी में इस टाइप की Reasoning काफ़ी बार पूछी जाती है। तो Army Special के साथ साथ ये बेसिक लेवल एग्ज़ाम के लिए भी हमारे पास मोस्ट इम्पोर्टेंट वीडियो रहती है। तो मिशन 2021 आपके लिए रहेगा। Reasoning का फर्स्ट टॉपिक है आज हमारा Analogy का, इसकी फर्स्ट पार्ट आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ। सो वीडियो शुरू करते हैं, जानते हैं इसमें कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में। सो फर्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा Analogy का। स्वप्न को जो है वो वास्तविकता के नाम से बोला गया है, तो झूठ को क्या बोला जाएगा? Analogy जो है इसको सादृश्यता के नाम से हम जानते हैं। और इन इन टाइप के क्वेश्चन में ये जो Analogy है, इन क्वेश्चनों में हमें जो है वो एक कोरिलेशन बताना होता है। जैसे कि मैं यहाँ पे बात करता हूँ, स्वप्न का संबंध जो यहाँ पे बताया गया है वो वास्तविकता से बताया गया है कि कहीं ना कहीं पे ये स्वप्न जो है ये इसके साथ कोरिलेट करता है। तो उसी प्रकार झूठ का संबंध जो है वो किसके साथ होगा, तो आपको यहाँ पे रिलेशन ढूंढना है और साथ-साथ में वीडियो को आपने पूरा देखना है। वीडियो को बीच में स्टॉप करके आप अपना आंसर जो है वो गेस लगा सकते हैं। तीन या चार वीडियो जो हैं वो इस, इस टॉपिक की मैं आपके लिए लेके आऊँगा। तो इम्पोर्टेंट टॉपिक है और फर्स्ट क्वेश्चन से आज हम इसकी शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले है स्वप्न वास्तविकता, जिसको बताया गया कि झूठ का संबंध क्या होगा। तो जिस प्रकार हमारा स्वप्न और वास्तविकता आपस में जुड़े हैं, तो आपको यहाँ पे रिलेशन ढूंढना है कि इन दोनों में रिलेशन क्या है। तो स्व, स्वप्न का मतलब होता है सपना लेना और वास्तविकता का मतलब होता है हकीकत में। तो यहाँ पे बताया गया है कि दोनों जो हैं वो आपस में विपरीत शब्द हैं। उसी प्रकार झूठ में भी आपको उसी प्रकार का शब्द ढूंढना है। तो झूठ का विपरीत जो होता है वो होता है सत्य। तो सत्य बी ऑप्शन जो है ये इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट वन है पाउंड को बोला गया है येन, पाउंड को येन बोला गया है। तो आपको बताना है कि पोलो का संबंध किससे है, हॉकी से, घोड़े से, सवारी से या फिर छड़ी से। तो आपको साथ-साथ में वीडियो को स्टॉप करके अपना आंसर गैस करना है। I hope आपके लिए मैं इम्पोर्टेंट टॉपिक की सीरीज़ जो है वो साथ-साथ में मैं आपके लिए ले, लेके आता रहूँ। सो इसमें जो है पाउंड और येन जो है ये दोनों क्या हैं, ये दोनों हमारी मुद्राएँ हैं, ये दोनों हमारी क्या हैं, मुद्राएँ हैं। उसी प्रकार पोलो जो है वो हमारा एक खेल होता है। उसी प्रकार हॉकी जो है वो भी हमारा खेल है। पाउंड और येन दोनों मुद्राएँ हैं, तो पोलो और हॉकी जो है ये हमारे खेल हैं। तो ऑप्शन ए जो है इसका सही आंसर रहेगा। और साथ में आपके लिए मैं ऑप्शन के अकॉर्डिंग क्वेश्चन में लेके आया हूँ।
जल्दी ही मैं आपके लिए इसका सेकंड पार्ट और Reasoning का सेकंड टॉपिक जो है हमारा सीरीज़ का, वो भी मैं आपके लिए जल्दी ही लेके आऊँगा। नेक्स्ट वन है, कां कां का संबंध बतख से यहाँ पे बताया गया है। कां कां का संबंध जो है वो बतख से बताया गया है। उसी प्रकार हिन हिनाकट का संबंध किससे होगा? लोमड़ी से, घोड़े से, मेंढक से या बिल्ली से? तो वीडियो को स्टॉप करके आपने इसका आंसर बताना है। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपको हमारी वीडियो कैसी लग रही है। तो कां कां जो है वो एक बतख की बोली का नाम है, मतलब बतख जो है वो कां कां करती है। उसी प्रकार हिन हिनाकट जो है वो घोड़ा करता है, मतलब घोड़े की जो ध्वनि है, साउंड है, वो है उसकी हिन हिनाकट। तो यहाँ पे जो संबंध है वो आपको किसका बताया गया है? साउंड का संबंध जो है वो यहाँ पे आपको बताया गया है। आपको यहाँ पे रिलेशन ढूंढना होता है, कोई भी रिलेशन आपका यहाँ पे काम आ सकता है। नेक्स्ट वन है, नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है आपके लिए। सिपाही का संबंध बताया गया है रेजिमेंट से, उसी प्रकार घोड़े का संबंध किससे होगा? तो सिपाही और रेजिमेंट में क्या आपस में कोरिलेशन है? तो रेजिमेंट में जो है वो सिपाही होता है, मतलब सिपाही जो है हमारा वो कहाँ पे होता है? वो हमारा रेजिमेंट में होता है, यूनिट में होता है। उसी प्रकार घोड़ा कहाँ पे होता है? चार ऑप्शन में बताना है। तो नौसेना तो आ नहीं सकता, बेड़ा इसका आंसर नहीं है, झुंड भी इसका कोई मैच नहीं कर रहा, तो एक ही ऑप्शन बचता है, वो है अश्वरोही सोन सेना। तो मतलब घोड़ों की सेना जो है वहाँ पे क्या होता है? घोड़ा होता है। नेक्स्ट वन है, ईंट का संबंध दीवार से बताया गया है। उसी प्रकार सेल का संबंध आपको यहाँ पे बताना है, क्लोरोफिल, अंग, डीएनए या फिर ऊतक। तो ईंट जो है उससे क्या बनाई जाती है? दीवार बनाई जाती है। उसी प्रकार सेल से क्या चीज़ बनाई जाती है? ये जो आपका सेल है, ये आपका, ये जो सेल है ये वाला है, बायो का सेल है, ये बायोलॉजी में जो हमारा सेल होता है उसे कहा जाता है, तो जिसको हम हिंदी में कोशिका के नाम से जानते हैं। तो कोशिका से क्या चीज़ बनती है? कोशिका से हमारा बनता है ऊतक, जिसको हम टिश्यू के नाम से जानते हैं। तो ऑप्शन डी जो है इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर रहेगा। साथ में आपको Vijaypath Defence Education को आपने सब्सक्राइब करना है, क्योंकि डेली आपके लिए मैथ की वीडियो हम आपके लिए लेके आते हैं। सो आपने चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना है और आपने बताना है कि आपको हमारी वीडियो किस प्रकार की लग रही है। अगर आपके कोई भी डाउट हैं तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। साथ में आप ये भी बता सकते हैं कि किस टॉपिक की आपको वीडियो चाहिए, उसके लिए सेपरेट वीडियो जो है वो हम आपके लिए लेके आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पश्चिम का संबंध उत्तर पूर्व से बताया गया है, तो उसी प्रकार दक्षिण का संबंध किससे होगा? पश्चिम का संबंध उत्तर पूर्व से यहाँ पे बताया गया है, तो पश्चिम का संबंध उत्तर पूर्व से है। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले चार दिशाएं बना लेता हूँ। मेरे पास चार दिशाएं कौन सी होती हैं? ये होता है मेरे पास पूर्व, ये होता है मेरे पास पश्चिम, ये है उत्तर और ये है मेरे पास दक्षिण। सॉरी, यहाँ पे दक्षिण आएगा।
यहाँ पे मैं एक बार लिख देता, ये उत्तर आएगा और ये मेरे पास दक्षिण आएगा। अब यहाँ पे इस पश्चिम वाली ये जो मेरे पास यहाँ पे एरो है, इस पश्चिम को बोला गया है उत्तर पूर्व, मतलब ये वाली डायरेक्शन बोला गया है, ये वाली उत्तर पूर्व। तो 90 का एंगल इस तरफ गया ये, ठीक है, घड़ी की दिशा में गया और थोड़ा सा 45 डिग्री और गया, तो मतलब 135 डिग्री ये दाएँ की तरफ घूमा है, तब इसको इसने उत्तर पूर्व बोला। तो उसी प्रकार दक्षिण में भी वही रिलेशन लगाएंगे, दक्षिण को भी क्लॉकवाइज घुमाएंगे और 135 डिग्री तक रोटेट करेंगे। तो 90 तो यहाँ तक हो गया, इस पॉइंट तक मेरा 90 हो गया और 135 इस पॉइंट इस पॉइंट तक हो गया। तो ये वाली दिशा जो आएगी वो मेरी आएगी उत्तर पश्चिम। उत्तर पश्चिम जो है वो इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर रहेगा। तो ऑप्शन ए जो है ये इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जल्दी से वीडियो को पॉज करके आपको कमेंट बताना है कि क्या इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। सो इसकी बात करते हैं, आपको बताया गया है मरुस्थान का जो है वो मरुस्थल आपको बताया गया है, तो सागर का रिलेशन किससे है। यहाँ पे आपको एक बात ध्यान में रखनी है कि आपको यहाँ पे लास्ट जो है उसका रिलेशन बताया गया है, लास्ट रिलेशन बताया गया है। जैसे अगर मैं बात करूँ यहाँ पे, पहले जो मेरे पास पिछले क्वेश्चन थे उसमें जो है वो आपको रिलेशन ढूंढना था, यहाँ पे आपको रिलेशन ढूंढना था, जैसे पश्चिम का उत्तर पूर्व बताया गया तो दक्षिण का आपको बताना है। लेकिन अब जो क्वेश्चन है वो मरुस्थान का तो मरुस्थल दिया है, बट आपको ये बताना है कि किसका सागर आएगा। तो किसका सागर आएगा, यहाँ पे हमारा क्या रिलेशन फिट बैठ सकता है। मैं आपको यहाँ पे बता दूं कि जैसे मरुस्थान जो है वो हमारा मरुस्थल में होता है, उसी प्रकार जो हमारा द्वीप है वो हमारा सागर में होता है। तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट वन है सुरक्षित का बताया गया है निरापद, तो आपको बताना है कि रक्षा करने का क्या करेक्ट आंसर रहेगा। आपको यहाँ पे रिलेशन ढूंढना है कि सुरक्षित और निरापद में क्या रिलेशन है। तो मैं आपको बता दूं, कई बार आपको टफ लेवल के क्वेश्चन भी एग्जाम में देखने को मिल जाते हैं। आपको यहाँ पे निरापद एक ऐसा वर्ड बताया गया है जिसका आपको अर्थ डायरेक्टली नहीं पता है, लेकिन मैं आपको बता दूं कि सुरक्षित का मतलब होता है सुरक्षा करना, कोई चीज़ सिक्योर है, उसी को ही निरापद भी बोला जाता है। मतलब इसका ये समान शब्द भी बताया गया है, समान शब्द इसका ये बताया गया है, पर्यायवाची शब्द हम जिसको बोलते हैं हिंदी में, वही चीज़ बताया गया है। तो उसी प्रकार रक्षा करने का यहाँ पे कौन सा फिट बैठ रहा है, तो वो हमारा फिट बैठ रहा है चौकसी करना। तो ऑप्शन ए हमारा करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट बात करते हैं, चिकित्सक का उपचार बताया गया है, तो न्यायाधीश क्या करता है। चिकित्सक जो है, चिकित्सक होता है हमारा डॉक्टर, तो डॉक्टर हमारा उपचार करता है, मतलब हमें ठीक करता है चिकित्सक, डॉक्टर हमें ठीक करता है। तो उसी प्रकार आपको बताना है कि न्यायाधीश जो जज होता है उसका काम क्या है? दंड देता है, निर्णय देता है, वकील है या फिर अदालत है। तो यहाँ पे हमारे चारों ऑप्शन जो हैं वो अप्रोक्सीमेटली तो फिट बैठ रहे हैं, बट आपको रिलेशन ढूंढना है कि रिलेशन क्या दिया है। चिकित्सक जो है वो हमारा उपचार करता है, वो हमें ठीक करता है। उसी प्रकार न्यायाधीश तो होता अदालत में, वकील भी वहाँ पे होते हैं, निर्णय भी वो सुनाता है और दंड भी देता है। चार ऑप्शन मेरे हिसाब से तो फिट बैठ रहे हैं, बट होगा तो कोई एक करेक्ट। तो मैं आपको बता दूँ, जिस प्रकार यहाँ पे चिकित्सक का काम बताया गया है, यहाँ पे जो बताया गया है वो चिकित्सक का काम बताया गया है कि वो क्या काम करता है, वो उपचार करता है। उसी प्रकार न्यायाधीश जो है वो क्या काम करता है, वो निर्णय देता है। कई बार हम यहाँ पे क्या कर देते हैं कि दंड के ऑप्शन के ऊपर टिक कर देते हैं, बट मैं आपको बता दूँ जो जज होता है, जो जज है वो उसका काम क्या है, वो निर्णय तो देता है, निर्णय के साथ साथ वो हमें दंड भी दे सकता है या फिर हमें वो छुड़ा भी सकता है, मतलब हमें खुशी भी दे सकता है और दुखी भी कर सकता है। अगर सज़ा हो जाएगी वो दंड हो जाएगा या फिर हमें वो छोड़ सकता है। तो उसी प्रकार हमारा ये बी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट वन है, वास्तुकार का संबंध भवन से बताया गया है, तो मूर्तिकार का संबंध किससे होगा? वास्तुकार का संबंध भवन से है तो मूर्तिकार का संबंध किससे है? तो वास्तुकार जो है ये भवन को बनाता है। तो वास्तुकार का मैं यहाँ पे आपको बता दूँ, वास्तुकार जो है वो भवन को बनाता है। उसी प्रकार मूर्तिकार क्या करता है, तो आपको यहाँ पे बताना है मूर्तिकार का जो आंसर आएगा वो आएगा प्रतिमा, वो मूर्ति को बनाता है और मूर्ति को ही कई बार प्रतिमा के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट वन है, बर्फ़ को बोला है शीतलता, तो पृथ्वी का क्या आएगा? बर्फ़ जो है वो हमें ठंडक देता है, बर्फ़ का काम है ठंडक देना। यहाँ पे उसका रिलेशन बताया गया है कि बर्फ़ को हमने यहाँ पे कोरिलेट किया है, बर्फ़ जो है वो ठंडक देता है। उसी प्रकार पृथ्वी का क्या आएगा, तो पृथ्वी को आपको बताना है भार आएगा या गुरुत्वाकर्षण आएगा, जंगल आएगा या समुद्र आएगा। तो इसका जो करेक्ट आंसर हमारा रहेगा वो है हमारा गुरुत्वाकर्षण, जिसको हम ग्रेविटी के नाम से जानते हैं। तो पृथ्वी में क्या चीज़ होती है, पृथ्वी का कौन सा गुण यहाँ पे है, वो है गुरुत्वाकर्षण। नेक्स्ट वन है, घर को बोला गया है कमरा, तो विश्व को क्या बोला जाएगा? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है। जमीन, सूर्य, हवा या फिर राष्ट्र। तो घर में हम क्या करते हैं, जो यहाँ पे <clears throat> मैं अगर एक कोरिलेशन आपको बताऊं, कमरे से क्या बनता है, कमरे से हमारा घर बनता है। तो ऐसा कौन सा यहाँ पे पॉइंट आएगा जिससे विश्व बनता है, तो वो है हमारा राष्ट्र। राष्ट्र का मतलब है देश, देशों को मिला के जो है वो क्या बनाया जाता है, विश्व बनाया जाता है। तो ऑप्शन डी जो है वो हमारा इसका करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट बात करते हैं, कैमरे को लेंस बोला गया है तो फ्लैश को क्या बोला जाएगा? तो कैमरा जो है वो एक सॉरी लेंस जो है वो एक कैमरे का इम्पोर्टेंट हिस्सा है। तो उसी प्रकार फ्लैश का रिलेशन जो है वो किससे है? तो फ्लैश का रिलेशन जो है यह हमारा आएगा प्रकाश से, लाइट के साथ इसका कोरिलेशन होता है। नेक्स्ट वन है, मकान का संबंध किराए से है तो पूंजी का संबंध किससे होगा? मकान का संबंध किराए से है, जैसे कोई चीज़ अगर हमने मकान में ठहरा दिया किसी को तो हम उससे क्या लेते हैं, उससे किराया लेते हैं। तो पूंजी अगर हमने किसी को दे दिया, हमने किसी को धन दे दिया, मान लेते हैं अगर हमने किसी को धन दे दिया, रुपए दे दिए, तो हम उससे क्या लेंगे, हम उससे धन तो लेंगे लेंगे प्लस साथ में क्या लेंगे, ब्याज लेंगे। तो ऑप्शन ए हमारा जो है वो इसका बिल्कुल करेक्ट रहेगा। नेक्स्ट वन है, सोमवार को शनिवार बोला गया है तो बृहस्पतिवार का क्या आएगा? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है आपके लिए ये। सोमवार को जो है वो यहाँ पे शनिवार बोला गया है, तो यहाँ पे आपको रिलेशन ढूंढना है किस प्रकार रिलेशन बनता है। मैं यहाँ पे एक बार लिख देता, आपको यहाँ पे डायरेक्ट पीछे से भी आप इसका आंसर ढूंढ सकते हैं। जैसे शनिवार है, ये मेरा सैटरडे है, फिर संडे है और उसके बाद आता है मंडे, मतलब एक दिन छोड़ के मैंने यहाँ पे रिवर्स में आंसर बताया है। तो उसी प्रकार यहाँ पे कौन सा आएगा जिसको एक दिन छोड़ के बृहस्पतिवार आता है। बृहस्पतिवार का मतलब होता है गुरुवार या वीरवार जिसको हम बोलते हैं। तो इसका क्या आंसर आएगा, आप यहाँ पे एक बार चेक कर सकते हैं वीडियो को पॉज करके कि आपका आंसर क्या रहता है। तो यहाँ पे जो आपका आंसर आएगा वो आएगा मंगलवार। तो करेक्ट आंसर है इसका ऑप्शन नंबर सी मंगलवार। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। ढांचा का बताया गया है मकान, तो उस प्रकार अस्थि पिंजर का क्या होगा। जब हमारे आ, सारे ये एनालॉजी के पार्ट हमारे कंप्लीट हो जाएंगे तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इसका पीडीएफ का लिंक भी मैं आपको यहाँ पे प्रोवाइड करवा दूंगा, जहाँ से आप अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं। और साथ में आपके लिए दो या तीन कॉम्बो में प्रैक्टिस सेट भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, जहाँ से आप अपनी प्रैक्टिस और अच्छे लेवल पे कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ढांचा का मकान है तो अस्थि पिंजर का क्या आएगा। ढांचा जो है वो मकान में होता है तो अस्थि पिंजर कहाँ पे होता है, ये आपको बताना है। पसली, खोपड़ी, शरीर या लावण्य। तो इसका जो आंसर रहेगा वो है हमारा शरीर। शरीर के भाग को जो है वो अस्थि पिंजर के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सत्यरी सत्यजीत रे का संबंध फिल्म से है तो पिकासो का संबंध बताना है। साहित्य से आएगा, नाटक से आएगा, कविता से आएगा या चित्रकला से आएगा। तो रिलेशन आपको ढूंढना है। तो सत्य सत्य रे सत्यजीत रे जो हैं वो एक फिल्म से संबंध रखते हैं, फिल्मकार हैं, वो फिल्म बनाते हैं। तो उसी प्रकार पिकासो जो है वो क्या बनाता है, तो पिकासो जो है वो एक चित्रकला बनाता है, तो इसका संबंध आ जाएगा चित्रकला से। इसी टाइप के क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट बनते हैं क्योंकि काफ़ी यूनिक क्वेश्चन है जो आपने कभी सुने नहीं होते हैं। नेक्स्ट वन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट आज की इस वीडियो का बात करूँ तो इम्पोर्टेंट है और मेरे आईडिया से अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो आपके सिख लाइट जो आपका एक एग्ज़ाम था Army का, उसमें ये वाला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था। इसका आंसर आपको बताना है। मेन्यू का जो है वो रिलेशन भोजन से है, तो कैटलॉग का संबंध किससे आएगा? मैगजीन, पुस्तक, अखबार या फिर रैंक से। तो जल्दी से आपका आंसर जो है वो आपने सोच के रखना है यहाँ पे, क्योंकि आपके कमेंट बॉक्स में आपका आंसर जो है वो आना चाहिए। आपको साथ में बताना है कि वीडियो आपको कैसी लग रही है। जैसे फॉर एग्जांपल हम किसी होटल में जाते हैं भोजन करने के लिए, खाना खाने के लिए, तो वो हमें क्या दे देते हैं, एक मेन्यू कार्ड दे देते हैं। मतलब भोजन का संबंध हो गया मेन्यू से, मतलब उसमें उसकी कैटेगरीज लिखी जाती हैं कि आज हमने ये चीज़ बनाई है या इतनी इतनी इस इस प्रकार की चीज़ें जो वो हमारे होटल में मिलती हैं। तो इसी प्रकार कैटलॉग क्या चीज़ है, कैटलॉग जो है वो हमारा एक पुस्तक का एक हम बोल सकते हैं कि उसमें पुस्तक के नाम जो हैं वो लिखे होते हैं। मोस्टली इसे जो है वो लाइब्रेरीज़ में लगाया जाता है। नेक्स्ट वन है, अच्छे का बुरा तो छत का क्या आएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए कि अच्छे का बुरा है तो अच्छे का बुरा है तो छत का क्या आंसर आएगा। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये। अच्छे का संबंध बुरे से है, मतलब आपको ये पता चला कि अच्छे का अपोजिट वर्ड यहाँ पे बताया गया है, अच्छा का बुरा, तो इसी प्रकार छत का भी अपोजिट बताना है। तो छत ऊपर है और नीचे क्या होता है, फर्श। तो ऑप्शन सी करेक्ट आंसर रहेगा। लास्ट क्वेश्चन है आज की इस वीडियो का, शेर का संबंध है मांद से, तो खरगोश का संबंध किससे आएगा। मैं यहाँ पे बता दूँ, मांद जो होता है वो यहाँ पे कई बार बच्चे जो हैं इसे मांस मांस समझ लेते हैं, आ, मीट समझ लेते हैं, तो ये मीट नहीं है। शेर जो है वो तो चिकन या मीट खाता है, बट यहाँ पे मांद का संबंध है कि उसके रहने के स्थान को मांद कहा जाता है हिंदी में। जैसे अश्वशाला जो है वो घोड़ा जहाँ पे रहता है या बांधते हैं उसको कहते हैं, तो इसी प्रकार शेर जहाँ पे रहता है उसको मांद कहते हैं। तो खरगोश कहाँ पे रहता है, छेद में, घाटी में, बिल में या खाई में। तो खरगोश जो रहता है वो रहता है बिल में। उसी प्रकार सांप जो है वो भी हमारा बिल में ही रहता है। तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी है। वीडियो को आपने लाइक करना है। जल्दी ही मैं आपके लिए इसका सेकंड पार्ट भी अपलोड कर दूंगा। सो आप हमारे व्हाट्सएप Group के साथ ज़रूर जुड़ें। इसमें आपको डे टू डे के करंट अफेयर, साथ में स्टडी मटेरियल, Army का, पुलिस का, एच पी एस एस सी के जितने एग्ज़ाम हैं उन सभी का फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करवाया जाता है। और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसको लिंक मिल जाएगा जहां से आप इसको इजीली ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर जो आपके सामने यहां पे नंबर फ्लैश हो रहा है इस नंबर के ऊपर भी आप मैसेज करके जो है वो व्हाट्सएप Group के साथ जुड़ सकते हैं। इस वीडियो की पीडीएफ भी आपको इसी व्हाट्सएप Group में प्रोवाइड करवा दी जाएगी। सो वीडियो को लाइक करें। मिलेंगे जल्दी ही इसके सेकंड पार्ट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।